आपने अब तक तरह तरह के इंसानों के बारे में कहानियां पढ़ी होगी, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी औरत के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। यूं तो आज के इस दौर में कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, अभिभावक हैं, जो अपने क्या दो बच्चे को पालने में दिक्कत होने लगती है, लेकिन इसी दौर में एक ऐसी भी माँ है जो चार सौ कुत्तों के भोजन का प्रबंध करती हैं। इस औरत का नाम प्रतिमा देवी है और ये दिल्ली के साकेत जैसे पॉश इलाके में रहती हैं। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक प्रतिमा बासठ साल की एक औरत है और कचरा बीनकर दिन भर में मुश्किल से एक सौ पचास से दो सौ रुपए कमा पाती है। यहाँ खास बात यह है कि ये औरत अपने सारे पैसे इलाके कुत्तों को खिलाने में खर्च कर देती है। ये महिला रहती तो है अपने टीन और झाड़ से बने कच्चे मकान में, लेकिन इन्हीं मकानों में वह दो सौ कुत्तों का पालन पोषण करती है। बताया जा रहा है कि प्रतिमा के घर के पास भी इन दो सौ के अलावा दो सौ और कुत्ते खाने की लालच में मंडराते रहते हैं और उन्हें भी खाना देने का प्रबंध करती है। प्रतिमा पाले गए कुत्तों की वैक्सीनेशन की भी व्यवस्था का ख्याल रखती है और पास के सरकारी जानवरों के अस्पताल से उनको स्टरलाइज भी करवाती रहती है। ये कुत्ते कभी किसी को नहीं काटते हैं। वह उनकी साफ सफाई का भी ध्यान रखने के साथ साथ उन्हें नहलाने का भी कार्य करती है। वैसे तो प्रतिमा देवी तीन बच्चों की मां है और उसके बच्चे भी कहीं बाहर नौकरी करते हैं, लेकिन प्रतिमा मन का इन बेबाजुबानों में इतना रम गया है कि अब वह गांव नहीं जाना चाहती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेयर जरूर करें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें।